Hello students, class 9th mathematics का सेवन चैप्टर TRIANGLES कर रहे हैं, कॉन्ग्रुएंसी ऑफ TRIANGLES। आज हम लोग देखेंगे एक थ्योरम, ठीक है, राइट, फिर उसके बाद कॉन्ग्रुएंसी को आगे बढ़ाएँगे। ओके, इसके लिए भी आप अपनी NCERT बुक निकाल लीजिए। NCERT बुक में थ्योरम है, मैं रीड करता हूं, आप भी उसके साथ साथ रीड करिएगा। ओके, ये है theorem 7.2, angles opposite to equal sides of a isosceles triangle are equal। ठीक है, सबसे पहले तो इस थ्योरम को समझते हैं। जैसे सपोज मैंने यहां पर एक ट्रायंगल बनाया, राइट, ट्रायंगल ABC, राइट। सबसे पहले हम ये देखें आइसोसेलेस ट्रायंगल होता क्या है। ऐसा ट्रायंगल जिसमें दो साइड्स इक्वल हों, राइट, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोसेलेस ट्रायंगल। कौन सी दो साइड्स? एनी टू साइड्स। जैसे सपोज हमने माना कि ये वाली साइड इसके इक्वल है, तो ये क्या कहलाएगा, isosceles triangle, right. Let us take one more example. Suppose triangle ये है, इसमें ये वाली साइड इसके इक्वल है, ओके फाइन, नाम चेंज कर देता हूं, पी क्यू एंड आर, तो ये आइसोसेलेस ट्रायंगल, राइट। यहां पर हमने एक और ट्रायंगल ले लिया, डी ई एफ, ये वाली साइड इसके इक्वल है, आइसोसेलेस ट्रायंगल, ठीक है। तो अगर ट्रायंगल में any two sides are equal then it will be called as a isosceles triangle. अब आइसोसेलेस ट्रायंगल में एक और खूबी होती है। क्या खूबी होती है? सपोज इससे शुरू करते हैं। इस ट्रायंगल में ये वाली साइड इसके इक्वल है, राइट। तो ध्यान से सुनिएगा, इस साइड के अपोजिट में कौन सा एंगल है? ये वाला। इस साइड के अपोजिट में कौन सा एंगल है? ठीक है, इन दोनों को छोड़कर अपोजिट में, ठीक है। इस साइड के अपोजिट में कौन सा एंगल है? ये वाला। अपोजिट का मतलब समझ गए ना, जैसे इस एंगल की आर्म्स में ये नहीं आना चाहिए, तो इसके अपोजिट में ये एंगल है, इसके अपोजिट में ये एंगल है। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल जिसमें दो साइड्स इक्वल होती हैं, उसके अपोजिट के एंगल्स भी क्या होंगे? इक्वल।
राइट। अगर ट्राइंगल ये वाला है, ये वाली साइड इसके इक्वल है, तो इसके अपोजिट में कौन सा एंगल हो गया? ये वाला। इसके अपोजिट में कौन सा एंगल हो गया? ये वाला। तो इसमें क्या हो जाएगा? Angle P equals to angle R, right. अगर हम ये वाला ट्राइंगल लेते हैं तो इसके अपोजिट में ये वाला एंगल, समझ गए ना? इसका अपोजिट, अपोजिट मतलब इस एंगल की आर्म्स में ये वाली साइड नहीं आनी चाहिए, ठीक है, फाइन। इसके अपोजिट में ये वाला एंगल, ओके। तो हमने क्या बोला, आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होता है, दो साइड्स इक्वल होती हैं और उसके अपोजिट के एंगल्स भी क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। Angles opposite to equal sides of a triangle are also equal. ये थ्योरम है, ये हम जूनियर क्लास में पढ़ते हैं, राइट, फाइन। इसी थ्योरम को हमें क्या करना है, यहां पर प्रूफ करना है। पास में आ गई, ठीक है, ये वाली बात समझ में आ गई होगी आपको। मैं इसको एक बार रब करता हूं। चलिए, तो आप देखिएगा, तो मैंने आपको क्या बताया, एक थ्योरम ये है, angles opposite to equal sides of a triangle of a triangle are also equal. ठीक है, बोल रहे हैं अगर किसी भी ट्रायंगल में, किसी भी ट्रायंगल में दो साइड्स इक्वल हैं तो उसके अपोजिट के एंगल्स भी क्या होंगे, इक्वल। मतलब अगर आपको ये गिवन दे रखा है, क्या गिवन दे रखा है कि दो साइड्स इक्वल हैं, A B equals to A C, ये दो साइड्स इक्वल हैं, राइट। तो फिर क्या होगा, देन इसका रिजल्ट क्या होगा, ठीक है, इसके अपोजिट के एंगल्स भी इक्वल होंगे, angle B equals to angle C. बस में आ रही है, अगर ये चीज गिवन है तो ऐसा होगा, ठीक है, angles opposite to equal sides of a triangle. अगर ट्राइंगल में इक्वल साइड्स हैं तो उसके अपोजिट के एंगल्स भी इक्वल होंगे। एक थ्योरम तो ये, दूसरा अपन ऐसे ही बोल सकते हैं, sides opposite to equal angles of a triangle are also equal, right. अब ये इसकी कन्वर्स थ्योरम है। कन्वर्स मतलब आपको ये ट्रायंगल दे रखा है पी क्यू आर और इसमें ये वाला एंगल इसके इक्वल है, ऐसा क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। क्या गिवन आपको दे रखा है? Angle Q equals to angle R. Then result क्या होगा इसका? इस एंगल के अपोजिट में कौन सी साइड है? ये वाली पी क्यू। इस एंगल के अपोजिट में कौन सी साइड है? पी आर, राइट। तो ये साइड्स भी आपस में क्या होंगी? इक्वल। आप दोनों थ्योरम को समझ पाए ना, पढ़ चुके हैं हम जूनियर क्लास में, ठीक है, राइट। तो क्या बोल रहे हैं, अगर ट्रायंगल के अंदर दो साइड्स इक्वल है तो उसके अपोजिट के एंगल्स इक्वल होंगे, और अगर ट्रायंगल के अंदर दो एंगल्स इक्वल हैं तो उसके अपोजिट की साइड्स क्या होंगी? इक्वल होंगी। ये हमें ऑलरेडी पता है, राइट। और इसी को हमें आज क्या करना है? प्रूफ करना है, ठीक है, राइट, फाइन। तो पहले हम इसको प्रूफ करते हैं, ठीक है। आप पॉज करके इसको लिख दो, फिर अपन प्रूफ करते हैं। चलिए, आपने लिख लिया होगा। तो सबसे पहले हम ये वाली थ्योरम प्रूफ करेंगे। ओके, theorem 7.2 है हमारी ये वाली। आप अपनी NCERT बुक निकाल लीजिएगा, NCERT बुक में लिखा हुआ है, मैं रीड करता हूं। Angles opposite to equal sides of a isosceles triangle are equal, right. मतलब आपको यहां पर आइसोसेलेस ट्रायंगल गिवन है, राइट। ये आपका आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ट्रायंगल एबीसी, राइट, और इसमें दो साइड्स इक्वल दे रखी है, ठीक है। तो आपको क्या गिवन है? आपको गिवन है in triangle ABC, right, AB equals to AC, ऐसा आपको गिवन है। टू प्रूव, आपको प्रूफ करना है इसके अपोजिट के एंगल्स इक्वल होंगे, मतलब आपको प्रूफ करना है angle B equals to angle C. चलिए करते हैं एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन, ठीक है, राइट, फाइन। तो हमें यहां पर कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। तो हमने कंस्ट्रक्शन में क्या किया, ड्रॉ angle bisector A M of angle A. ये जो एंगल ए है, राइट, इसका हमें एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करना है जो बी पर एम पॉइंट पे आके मिलेगा। ठीक है, draw angle bisector A M of angle A, ठीक है, राइट, चाहे तो थोड़ा और लिख दो, मीट्स बी सी एट एम। ठीक है, ऐसा हमने लिखा, बात में आ गई। तो क्वेश्चन में क्या गिवन है, साइड्स इक्वल है, आपको क्या प्रूफ करना है, angle B equals to angle C. ये हमने कंस्ट्रक्शन किया, तो ये वाला एंगल इसके इक्वल है, तो कंस्ट्रक्शन को मैं डॉटेड लाइन से रिप्रेजेंट कर देता हूं। ठीक है, तो ये वाला एंगल इसके इक्वल है, बात में आ गई। ओके, चलिएगा स्टार्ट करते हैं प्रूफ। ओके, हम क्या करेंगे, इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करेंगे। कैसे, देखिएगा। तो मैंने लिया in triangle A M B and triangle A M C, right, दिख रहा है आपको, triangle A M B A M C बना देता हूं मैं यहां पर, देखो, ठीक है, राइट, हम्म, इस तरफ बना दूं, इधर बना देता हूं, ठीक है, ऐसे बन रहा है ट्रायंगल ए एम सी और दूसरा ट्रायंगल बन रहा है यहां पर इस तरीके से, राइट, ए एम बी। इन दोनों ट्रायंगल को ध्यान से देखो, इसमें ए बी और ए सी आपस में इक्वल है, ठीक है, राइट, ए बी और ए सी आपस में इक्वल है, ऐसा क्वेश्चन में गिवन दे रखा है। इसके अलावा ये वाला एंगल इसके इक्वल है, ओके, ये वाला एंगल इसके इक्वल है बाय कंस्ट्रक्शन, ठीक है, राइट, बाइसेक्टर है, ओके, और ये वाली साइड दोनों में क्या है, कॉमन। देखो आप, ए एम बाउंड्री है, वो इसमें भी है, इसमें भी है, ओके। तो आप देखो यहां पर इन दोनों ट्रायंगल में हमने ये वाली साइड इसके इक्वल करी, ये वाली साइड इसके इक्वल करी, और ये दोनों मिलकर जो एंगल बना रहे हैं, ये एंगल हमने यहां पर इक्वल किया है, इंक्लूडेड एंगल इक्वल किया है। तो कौन सी थ्योरम लगेगी, एस ए एस, राइट। चलिए करते हैं। तो मैंने यहां पर लिखा इस तरफ A B equals to A C, ऐसा क्वेश्चन में क्या है, given. Angle B A M राइट। ऑर्डर का ध्यान रखिएगा, बार बार बोल रहा हूं, इस तरह से लिखें कि जो इक्वल पार्ट्स हैं उनकी पोजीशन सेम आए, ठीक है। Equals to angle C A M by construction, ठीक है, राइट। थोड़ी स्पेस कम थी इसलिए मैंने इस तरह से लिखना, ओके। फिर A M equals to A M, ये दोनों में क्या है, कॉमन, ठीक है, राइट। अब आप देखो सबकी पोजीशन सेम मिलेगी आपको यहां पर, तो इस तरह से triangle A M B is congruent to triangle A M C by S A S congruency condition. तो ट्रायंगल क्या हो गया यहां पर, कॉन्ग्रेंट हो गया। तो सीपीसीटी से पार्ट्स इक्वल कर दें, ओके। तो हमने यहां पर इस तरह से लिया A B M, A B M, तो इधर क्या लेना पड़ेगा, ए सी एम। तीन पार्ट्स इक्वल करें, बाकी तीनों सीपीसीटी से इक्वल हो जाएंगे, पर हमने अपने जरूरत का लिखा है सिर्फ, ठीक है। तो यहां पे लिख दिया हमने बाय सीपीसीटी, राइट। अब आप देखो ए बी एम कौन सा एंगल है, ए बी एम ये वाला, मतलब ये क्या है, that is ये एंगल बी है। ए सी एम मतलब ये क्या है यहां पर, एंगल सी है। तो this is what we have to prove. तो हमने प्रूफ कर दिया angle B equals to angle C है। इतना क्लियर है, सिंपल सा प्रूफ है। पॉज करके लिखें, फिर अपन आगे चलते हैं। चलिए, आपने लिख लिया होगा, ये हमारी theorem 7.2 थी। अब हम करेंगे theorem 7.3 जो इसकी कन्वर्स है, ठीक है। आ जाइए बुक पे आ जाएं, ओके। थ्योरम देखिएगा 7.3, the sides opposite to equal angles of a triangle are equal, ठीक है, फाइन। तो देखो क्या बोल रहे हैं, प्रूफ थोड़ा थोड़ा सिमिलर होगा इसलिए मैंने पूरा रब नहीं किया। सपोज ये ट्रायंगल है, ठीक है, ट्रायंगल ए बी सी। इस बार आपको क्या गिवन है, angle B equals to angle C, angle B equals to angle C, ऐसा आपको दे रखा है। प्रूफ क्या करना है, इसके अपोजिट, एंगल सी के अपोजिट में क्या है, ए बी, एंगल बी के अपोजिट में क्या है, ए सी। तो आपको प्रूफ करना है A B equals to A C.
दिख रहा है ना, ये गिवन है, उल्टा हो गया, ये गिवन है और हमें ये प्रूफ करना है। इसमें भी हमें यही करना पड़ेगा कंस्ट्रक्शन, ठीक है। हम यहां पर एक एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ कर देंगे ए एम, सेम कंस्ट्रक्शन, ठीक है, फाइन, जिससे ये वाला एंगल इसके इक्वल हो जाए, ठीक है ना। ये एंगल इसके इक्वल है और ये हमें गिवन दे ही रखा है कि ये वाला एंगल इसके इक्वल है। चलिए इन दोनों को वहां पर हम लोग बना देते हैं। प्रूफ इसी तरह से चलेगा, देखो कुछ डिफरेंसेस होंगे बस। चलिए तो हमें इसी तरह से ले लेना है। अब हमें प्रूफ करना है A B equals to A C, ये वाली साइड इसके इक्वल है, राइट। तो ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल ले लेते हैं। चलिए ले लेते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर इस तरह से ड्रॉ कर दिया, okay. Triangle A M C, triangle A M B, ये दो TRIANGLES हमने चूज करे यहां से। अब यहां पर हमें क्या गिवन दे रखा है, angle B equals to angle C, ऐसा क्वेश्चन में गिवन है। इसके अलावा ये वाला एंगल इसके इक्वल है बाय कंस्ट्रक्शन, बाइसेक्टर है ये, ओके। इसके अलावा जो ये वाली साइड है ये दोनों में क्या है, कॉमन ए एम। अब आप देखो हमने यहां पर दो एंगल इक्वल करें, राइट, और दोनों एंगल की जो कॉमन साइड है, जैसे इन दोनों एंगल की ये कॉमन साइड, इन दोनों एंगल की ये कॉमन साइड, इसको इक्वल नहीं किया, इसके अलावा दूसरी साइड को इक्वल किया, तो कौन सी थ्योरम लगेगी, ए ए एस, ठीक है, कर दें हम लोग, ओके। ये सब हम पहले देख चुके हैं। तो मैंने लिखा angle A B M, A B M, तो इधर क्या लेना पड़ेगा, ए सी एम, मतलब ये वाला एंगल, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन में क्या है, गिवन। इसके अलावा angle B A M equals to angle C A M by construction, spelling ढंग से नहीं लिखा, जगह कम थी, okay. A M equals to A M, ये दोनों में क्या है यहां पर, कॉमन, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, triangle A M B is congruent to triangle A M C by A A S congruency कॉन्ग्रुएंसी रूल, ठीक है। कॉन्ग्रुएंट हो गए तो सीपीसीटी से पार्ट्स इक्वल हो जाएँगे। तो यहाँ पे लिया हमने first and last A B, तो यहाँ पे भी लेना पड़ेगा first and last A C by CPCT, ठीक है। तो आप ध्यान से देखिए, यही हमें यहाँ पर क्या करना था, प्रूफ करना था, ठीक है। इस तरह से हमने सेकंड थ्योरम भी प्रूफ किया, ठीक है। पॉज करके लिखें, फिर आगे बात करेंगे। चलिए, तो आज हम लोगों ने ये दो थ्योरम्स यहाँ पर देखी। इसके साथ जो वर्कशीट आएगी आप जरूर प्रैक्टिस करिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ। तब तक प्रैक्टिस करते रहें, पढ़ते रहें और अपना ध्यान रखें। बाय।